Hello guys, I am Ricky and you're most welcome to our YouTube channel Nirmala Nirwan Classes. As you know, today is Sunday and in the segment of Sunday I have come with a good story for you. तो आज भी एक बेहतरीन और बहुत ही छोटी सी संदेशप्रद कहानी लेकर आपके सामने उपस्थित हुए हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हर संडे हम आपके लिए कहानी लेकर आते हैं। तो चलिए कहानी का आगाज़ करते हैं और कैसी लगी कहानी जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। तो स्टोरी जो आरंभ होती है, स्टोरी का जो आगाज़ है वो है कि एक बहुत बड़े महानगर है, वहाँ पर एक मोहल्ला है जहाँ पर दो लोग रहते हैं और दोनों का घर जो है आमने सामने है। एक तरफ है घर जो एक पतिव्रता नारी होती है वह है, और एक तरफ है जो एक वेश्या होती है उसका घर है। दोनों का घर आमने सामने है और कहानी वहीं से आरंभ होती है। तो जो वेश्या का घर होता है और जो एक पतिव्रता नारी का घर होता है, दोनों चूंकि आमने सामने होता है इसलिए दोनों ही दोनों का हाल चाल जानते रहता है। वह जब अपनी खिड़की के पास या अपने घर के पास आती है वेश्या, तो वह पतिव्रता के घर को झांक सकती है, और जो पतिव्रता नारी है वह जब अपनी खिड़की के पास आती है तो वह भी वेश्या के घर को अच्छे से झांक सकती है। इस तरह का दोनों के बीच जो है इतना इतना कम डिस्टेंस होता है। और एक ही मोहल्ले में, एक ही समुदाय में, एक ही समाज में रहने के कारण क्या है, सभी लोग सबके बारे में सब कुछ जानते ही रहते हैं। तो वेश्या के बारे में पतिव्रता भी जानती है और पतिव्रता के बारे में वेश्या भी जानती है, दोनों ही एक दूसरे को जानती है। साथ ही क्या होता है इस क्रम में, तो जो भी लोग मिलने आते हैं या मोहल्ले के जो भी लोग पतिव्रता नारी के यहाँ आते हैं, तो वह पतिव्रता नारी जो है वह उस सामने वाली वेश्या के बारे में भर भर के बुराई सुनाती है। बुराई सुनाती है मतलब उसमें जो जो खामियां हैं उस चीज़ को वह क्लियर कहती है कि वह इतनी गंदी है, वह ऐसे है, वो वैसे है, मतलब उसके बारे में डलिया भर भर के बुराई सुनाती है। और इसके विपरीत जो वेश्या है वह चूंकि जानती है कि वह गलत करती है या गलत हो रहा है उसके साथ, या जो भी उसकी व्यवस्था हो, जो व्यवस्था बस जो भी करती हो, वह भी जानती है कि यह क्षमा योग्य नहीं है जो काम हम कर रहे हैं। तो वह उसको भी अपने आप में मतलब बुरा ख्याल आता है कि हम गलत हैं। और साथ ही लेकिन उस पतिव्रता के बारे में वह हमेशा जिससे भी मिलती है वह उसके बारे में भर भर के बड़ाई करती है। मतलब यह सीधा अपोजिट है। जो पतिव्रता नारी है वह इसके बारे में हमेशा गलत सलत और जो है बुरी बातें, अभद्र बातों का प्रयोग करके उसके बारे में बुराई करती है, और जो वेश्या है वह पतिव्रता नारी के लिए अच्छा और सम्मानजनक भाव रखती है हृदय में, इसलिए वह उसके प्रति हमेशा अच्छी बातें ही कहा करती है। तो ये कहानी जो है इससे चलती रहती है। समय बीतते गया, वह जब छत पर से वेश्या औरत जब पतिव्रता को देखती तो उसको देख करके ये लगता था कि ये कितनी अच्छी महिला है जो अपने निर्धन कुरूप वृद्ध पति को देखकर भी वह जी लेती है, और यह कितनी बड़ी बात है अपने आप में। और इसलिए जो है उस वेश्या का उसके प्रति सम्मान जागता था कि ये जो पति, ये जो महिला है, जो यह नारी है, यह अपने आप में बहुत ही ज़्यादा एक तरह से कहा जाए तो आदर्शवादी है। एक जो पतिव्रता होने, होने चाहिए स्त्री का, वह गुण उसमें है। यह देख करके यह जो है भाव विह्वल होती थी। कौन? तो यह देख करके मतलब कि उसको अच्छा लगता था वेश्या को।
अब वेश्या के प्रति उसका तो भाव आप जान ही रहे हैं, हमने आगे बताया ही। इस तरह क्रम में क्या हुआ, एक समय आई, अवस्था पूरा दोनों का, और सबसे पहले जो है पतिव्रता नारी का देहांत हुआ। इसकी आत्मा भी स्वर्ग गई और उसके अगले दिन बाद, एक दिन बाद जो है इस वेश्या का भी देहांत हुआ। इसकी भी आत्मा स्वर्ग यमलोक गई और वहाँ यमराज के पास दोनों की ही आत्माएँ पहुँची। तो जो वेश्या थी उसकी आत्माओं को अच्छा जगह प्रदान किया गया, स्वर्ग में ऊँचे स्थान दिया गया और जो महिला थी पतिव्रता नारी उसको उस समझ सकते हैं कि उस स्वर्ग में उससे अच्छा स्थान नहीं दिया गया, जहाँ था उससे नीचा स्थान दिया गया। यह चीज़ देख करके जो पतिव्रता नारी थी इसकी आत्मा जो है बोल उठी कि हमने जीवन भर जो है एक पतिव्रत का पालन किया, एक पतिव्रता धर्म निभाया और हमको स्वर्ग में उससे नीचा स्थान मिला, जो स्वर्ग की जो वेश्या है उससे हमको नीचा स्थान मिला और जो जीवन भर वेश्यावृत्ति में पड़ी रही उसको हमसे ऊँचा स्थान स्वर्ग में कैसे मिल सकता है। यह बात उसने धर्मराज से कर दी। धर्मराज ने कहा, वेश्या परिस्थिति की व्यवस्था के साथ, या कह सकते हैं कि वह व्यवस्था से उसने वह व्यवसाय अपना लिया, लेकिन वेश्या के उस व्यवसाय को अपनाने के बाद भी जो उसकी मानसिकता थी, जो उसकी चेतना थी, वह कभी भी उस काम के लिए उसको प्रवृत्त नहीं करती थी। वह उसकी मजबूरी थी, या कह सकते हैं उसकी व्यवस्था ऐसी थी जिसके कारण उसको वैसा जो है काम करना पड़ा, लेकिन वह हृदय से वैसी नहीं थी। और जो पतिव्रता के बारे में कहा, इसके बारे में कहा कि तुम, तुम्हारे सत्कर्मों को देखकर वह खुश होती थी, उसको इस चीज़ से उसका दिल भर जाता था कि ये कितनी अच्छी है और सदा तुम्हारे बारे में अच्छी बातें, अच्छा ही सोचती थी, कभी तुम्हारे बारे में उसने गलत नहीं सोचा। और साथ ही कहा कि गलत सही जो भी हो, लेकिन शरीर से बड़ा मन होता है और मन का झुकाव उसका हमेशा कभी भी गलत के प्रति नहीं था। उसके मानस, उसकी जो मानसिक झुकाव थी वह हमेशा अच्छाई के प्रति थी, जो एक आदर्शवादी चरित्र होता है उसी के प्रति थी। इसलिए लेकिन तुम्हारी मानसिकता जो है उससे गिरी हुई थी कि तुम हमेशा जो है उसकी आलोचना और सिर्फ ना उसकी व्यवस्था को देखा ना उसके और किसी चीज़ को देखा, सिर्फ तुमने उसकी जो है आलोचना ही की, इसलिए कहीं ना कहीं तुम उससे एक कड़ी नीचे हो। यह बात जो है पतिव्रता नारी से कहा और कहा कि क्रिया का, क्रिया जितना हो उससे ज़्यादा श्रेष्ठ उसकी भावना होती है। भावना अगर अच्छी है तो हो सकता है कि क्रिया अगर गलत भी किया जा रहा है तो उसका भी आशय कुछ अच्छा ही हो, ऐसा भी हो सकता है। यह चीज, यह चीज़ जो है धर्मराज ने पतिव्रता नारी को समझाया और स्वर्ग की संहिता के अनुसार आ, मतलब कि मन के पाप पुण्यों का भी जो है उसमें प्रायश्चित जोड़ा जाता है, किसके मन में क्या है और किसके हृदय में क्या है, यह बातें भी उसमें इंक्लूड होती है। ये स्वर्ग की संहिता में ऐसा लिखा है।
और वहाँ पर वो पतिव्रता नारी जो धर्म धर्मराज की बात सुनती है वह शांत हो जाती है, क्योंकि उसको जो है अपने आप पर यह बात समझ में आती है कि हमने क्या किया और उसने हमारे लिए क्या किया, या उसकी मानसिकता क्या थी और हमारी मानसिकता क्या थी। इस प्रकार जो है उस वेश्या को वेश्या होने के बावजूद भी स्वर्ग में पतिव्रता नारी से ऊंचा स्थान मिला। तो कहानी का मैसेज साफ है कि सिर्फ क्रिया पर बल ना दें, उसके साथ उसकी भावनाओं को भी देखना चाहिए कि उसकी भावना कितनी श्रेष्ठ है, या या जो कह सकते हैं कि उसका मानसिक स्थिति कैसा है, उसकी मानसिक चिंतन कैसी है, यह भी कहीं ना कहीं आदमी को डिसाइड डिफाइन करती है। तो आज की स्टोरी को यहीं एंड करते हैं और बताइएगा कहानी कैसे लगी। धन्यवाद, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद।